Welcome back guys, आज हम लोग इस video में जानेंगे कि ये जो urine pregnancy test card हैं ये कितने दिनों तक नेगेटिव आ सकते हैं। मतलब कि आपको प्रेगनेंसी है लेकिन प्रेगनेंसी होने के बावजूद भी ये जो टेस्ट कार्ड हैं ये कितने दिनों तक आपको फेक नेगेटिव रिजल्ट शो कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर मान लो कि आज आपने अगर फिजिकल रिलेशन बनाया और आप कल या परसों urine pregnancy test कर रहे हैं तो आपको फेक नेगेटिव रिजल्ट मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये जो टेस्ट कार्ड हैं ये प्रेगनेंसी हार्मोन बीटा एचसीजी को पता लगाने का काम करते हैं। अगर पेशाब में बीटा एचसीजी की मात्रा होगी तब ये टेस्ट कार्ड उस हार्मोन को डिटेक्ट करते हैं और टेस्ट में आपको दो लाइनें शो होती हैं। अब ये जो प्रेगनेंसी हार्मोन है ये बच्चा बनाता है। ये बच्चा तब बनाता है जब बच्चा बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट हो जाता है। लेकिन अगर आप लोगों ने मान लीजिए कि आज फिजिकल रिलेशन बनाया और आप कल या परसों प्रेगनेंसी की जांच के लिए इन टेस्ट कार्ड का उपयोग करते हैं तो आपको फेक नेगेटिव रिजल्ट मिलता है। क्यों मिलता है? क्योंकि अभी तक जो बच्चा है वो बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट ही नहीं हुआ है, बच्चा अभी बच्चेदानी में पहुंचा ही नहीं है। और अगर बच्चा बच्चेदानी में पहुंचा ही नहीं है तो वो बीटा एचसीजी हार्मोन को बनाएगा ही नहीं। या उदाहरण के तौर पर अगर हम लोग एक और एग्जाम्पल की बात करें तो आपको सामान्यतः क्या बोला जाता है कि जब पीरियड्स की डेट मिस हो जाती है तब आपको pregnancy test का यूज करना चाहिए। लेकिन कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिनमें जो urine pregnancy test card हैं वो देरी से पॉजिटिव रिजल्ट शो करते हैं। ये केसेस हैं डिलेड कंसेप्शन के, जिसमें आपको जो प्रेगनेंसी है वो देरी से कंसीव होती है, या फिर एक्टोपिक प्रेगनेंसी के केसेस में, या जिनको क्रिप्टिक प्रेगनेंसी के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, इन केसेस में भी आपको जो pregnancy test कार्ड हैं वो देरी से टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव दिखाते हैं। तो इस video के माध्यम से आपको ये जानने को मिलेगा कि कितने दिनों तक आपको ये जो टेस्ट कार्ड हैं ये आपको नेगेटिव रिजल्ट शो करते हैं और आप कैसे प्रेगनेंसी का 100% कंफर्मेशन इन टेस्ट कार्ड के माध्यम से कैसे कर सकते हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं इस video में बिना किसी देरी के। तो गाइस देखिए, जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि ये जो टेस्ट कार्ड हैं ये स्पेशल टाइप के प्रेगनेंसी हार्मोन को पता लगाने का काम करते हैं, जिसे हम लोग बीटा एचसीजी हार्मोन बोलते हैं। ये हार्मोन बच्चा बनाता है जब बच्चा बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट हो जाता है। तो सबसे पहले तो आपको इस बात को जानना जरूरी है कि आखिर बच्चा कितने दिनों के बाद बच्चेदानी में जाता है और वहां पर ये इम्प्लांट होता है। तो मान के चलो कि अगर आपने आज फिजिकल रिलेशन बनाया है तो जो बच्चा है वो लगभग लगभग 5 से 7 दिन के बाद बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट होता है और इम्प्लांटेशन के लगभग 24 घंटे के आसपास बच्चा इस हार्मोन को इतना बना देता है कि ये हार्मोन पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर निकलता है। ऐसी स्थिति में जब आप प्रेगनेंसी की जांच करते हैं तब आपको प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड में टेस्ट रिजल्ट पॉजिटिव आता है। लेकिन यहां पर दूसरा फैक्टर स्पर्म का भी है प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए। जो स्पर्म है, जो पुरुष का शुक्राणु होता है, वो फीमेल बॉडी में पाँच दिनों तक जिंदा रह सकता है। तो अगर आपने फिजिकल रिलेशन किसी भी मंथ की दो तारीख को बनाया और अगर दो तारीख को अगर ओवल्यूशन नहीं होता है, उनको ओवल्यूशन छः तारीख या सात तारीख को होता है, तब भी महिला को प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी, भले ही उन्होंने छः या सात तारीख को फिजिकल रिलेशन ना रखा हो। वो कैसे? वो ऐसे कि अगर उस महिला को ओवल्यूशन छः या सात तारीख को होता है तो उनको प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी, क्योंकि फीमेल बॉडी में जो स्पर्म है वो पाँच दिनों तक जिंदा रह सकता है। तो जैसे ही प्रेगनेंसी कंसीव होती है तब ये जो बच्चा है ये बच्चेदानी में प्रेगनेंसी कंसीव होने के लगभग पाँच से सात दिन के बाद बच्चेदानी में जाता है, फिर वो इम्प्लांट होता है। ऐसा नहीं है कि मैंने आपको बताया इस वीडियो में शुरुआत में कि जो बच्चा है उसको बच्चेदानी में पहुंचने में पाँच से सात दिन का टाइम लगता है और आप पाँच या सात दिन पर यूरिन pregnancy test कर लेते हैं। ऐसी सिचुएशन में भी आपको नेगेटिव रिजल्ट मिलेगा। आपको पूरा फैक्ट समझना है। तो अगर आपको ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि भाई ओवल्यूशन क्या है, कंसीव कैसे हुआ, तो आप लोग इस वीडियो को देख लेना। इस वीडियो में मैंने सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि ओवल्यूशन क्या होता है, प्रेगनेंसी कैसे कंसीव होती है और आप प्रेगनेंसी से कैसे बच सकते हो, प्रेगनेंसी कैसे कंसीव कर सकते हो, सब कुछ मैंने इस वीडियो में बताया था। तो इस वीडियो मैंने मैंने आपको ये बताया कि जब ओवल्यूशन होता है तब स्पर्म और एग का मिलन होता है। अब इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जब आपको कंसीव होता है, मतलब कि जब अंडे और स्पर्म का मिलन होता है, तो इस मिलन को हम लोग फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। और फर्टिलाइजेशन के लगभग पाँच से सात दिन के बाद जो बच्चा है वो बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट होता है। तो शुरुआत में मैंने आपको बताया कि जो फीमेल बॉडी में स्पर्म है वो पाँच दिनों तक जिंदा रहता है और जो बच्चा है वो बच्चेदानी में लगभग पाँच से सात दिन लगते हैं उसको बच्चेदानी में इम्प्लांट होने में, पहुंचने में, तो पाँच और सात बारह हो जाते हैं। फिर मैंने आपको बताया कि 24 घंटे लगते हैं बच्चे को एचसीजी की मात्रा इतनी करने में कि उसकी मात्रा पेशाब के रास्ते शरीर से बाहर निकले, तो एक दिन और प्लस कर दो, तेरह हो जाते हैं। तो लगभग लगभग फोर्टीन्थ डे पर जिस भी तारीख को आपने फिजिकल रिलेशन बनाया था, मान लो कि किसी भी मंथ की दो तारीख को फिजिकल रिलेशन बनाया और अगर आप 16 तारीख को यूरिन pregnancy test करते हैं तो प्रेगनेंसी का 100 परसेंट कंफर्मेशन आप लोग कर सकते हैं। अब जिन लोगों को डर है क्रिप्टिक प्रेगनेंसी का, एक्टोपिक प्रेगनेंसी का, डिलेड कंसेप्शन का केस है, हार्मोनल इश्यूज हैं, पीरियड्स में इरेगुलरिटी है, चाहे कोई सा भी केस है, आपको प्रेगनेंसी का बहुत ज़्यादा डर है तो आपको बार बार टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, अल्ट्रासाउंड कराने की ज़रूरत नहीं है, ब्लड टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। आप एक सिंपल यही यूरिन pregnancy test कार्ड से प्रेगनेंसी का 100 परसेंट कंफर्मेशन डे 21 पर कर सकते हैं। मतलब कि फिजिकल रिलेशन आपने दो तारीख को बनाया तो 23 तारीख को अगर आप लोग दिन के किसी भी टाइम पर यूरिन pregnancy test करके अपनी प्रेगनेंसी की जांच करते हैं तो आपको सही रिजल्ट मिलता है। तो अगर आपको इन टेस्ट कार्ड में तीन मिनट के अंदर अंदर सी पर एक लाइन, मतलब कि कंट्रोल लाइन पर एक गुलाबी कलर की लाइन दिखाई दे रही है और टी पर एक लाइन दिखाई दे रही है गुलाबी कलर की, जिसे हम लोग टेस्ट लाइन बोलते हैं। अगर आपको दो गुलाबी कलर की लाइन टेस्ट कार्ड में तीन मिनट के अंदर अंदर दिखाई दे रही है तो उसका मतलब ये है कि आपका जो टेस्ट रिजल्ट है वो पॉजिटिव है, मतलब कि आपको प्रेगनेंसी है। लेकिन तीन मिनट के अंदर अंदर अगर आपको सी पर कंट्रोल लाइन पर सिर्फ एक ही लाइन दिखाई दे रही है तो उसका मतलब ये है कि आपको प्रेगनेंसी नहीं है। जो आपका टेस्ट रिजल्ट है वो 100 परसेंट नेगेटिव है। फिर चाहे आपकी जो सिचुएशन है वो कोई सी भी हो, डिलेड कंसेप्शन की, हार्मोनल इश्यूज की, इरेगुलर पीरियड्स की, डे 21 पर अगर आपको नेगेटिव रिजल्ट है तो आपको किसी भी टाइप की कोई भी प्रेगनेंसी नहीं है, इसका आपको 100 परसेंट कंफर्मेशन हो जाता है। लेकिन कुछ केसेस में हम लोग ये देखते हैं कि इन टेस्ट कार्ड में आपको कंट्रोल लाइन गुलाबी कलर की दिखाई देती है, लेकिन तीन मिनट के अंदर अंदर आपको ध्यान से देखने पर टी पर एक बहुत ही हल्की कलर की लाइन दिखाई देती है, जिससे आपको कंफर्म नहीं हो पाता है कि आपको प्रेगनेंसी है या नहीं है। तो ऐसी स्थिति में भी आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है। आप प्रेगनेंसी का 100 परसेंट कंफर्मेशन डे 21 या डे 21 के बाद एक ब्लड टेस्ट कराकर भी कर सकते हैं, जिसे हम लोग serum beta HCG blood test बोलते हैं। ये ब्लड टेस्ट ब्लड के माध्यम से होता है, इसमें आपको ब्लड का सैंपल देना होता है लेबोरेटरी में जाकर, और इस टेस्ट को कराने पर जो रिपोर्ट है, अगर इसमें बीटा एचसीजी की वैल्यू 10 मिली इंटरनेशनल यूनिट या 10 मिली इंटरनेशनल यूनिट से नीचे आती है तो आपका जो टेस्ट रिजल्ट है वो नेगेटिव है, मतलब कि आपको किसी भी टाइप की कोई भी प्रेगनेंसी नहीं है, इसका आपको 100 परसेंट कंफर्मेशन हो जाता है। तो आशा करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफी यूजफुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.